तो नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं kabir das ki sakhi। Kabir das की तीन रचनाएं मानी जाती हैं, साखी, सबद और रमैनी। और ये जो हम लोग पढ़ने चल रहे हैं एक कक्षा नौ में, यूपी बोर्ड क्लास नाइन्थ में है। साखी से कुछ पद लिए गए हैं, उसी उसी की व्याख्या हम लोग इसमें देखने वाले हैं, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले इस दोहे का अर्थ देख लेते हैं हम लोग। तो आप लोग जब लिखेंगे परीक्षा में सबसे पहले आपको लिखना होगा संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ में क्या रहता है? संदर्भ में रहता है मतलब ये जो दिया जाएगा पद, आपके एग्जाम में जो पद दिए जाएंगे एक काव्य से जो दिए जाएंगे, तो ये बताना होगा कि किस पाठ से लिया गया है, ठीक है, किस पाठ से लिया गया है, और आपके पुस्तक का नाम क्या है, और इसके रचयिता यानी लिखने वाले कौन हैं, कवि कौन है, यही लिखा जाता है संदर्भ में, ठीक है ना। तो इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे? जैसे लिख, लिखेंगे प्रस्तुत पद्य खंड लिखेंगे, गद्य खंड नहीं, गद्य खंड का मतलब कहानी जो होगा उसमें गद्य खंड लिखेंगे, ठीक है। इसमें इसमें पद्य खंड लिखना है, ठीक है ना। तो लिखेंगे, क्या लिखेंगे? प्रस्तुत पद्य खंड या प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक, अपने बुक का नाम लिख देंगे, हमारी पाठ्यपुस्तक ए, जो भी आपके बुक का नाम जो भी हो वो लिखेंगे, के साखी, साखी नामक पाठ से लिया गया है, इसके रचयिता kabir das जी हैं। कवि, इसके रचयिता लिखेंगे चाहे इसके कवि, कवि या रचयिता दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो लेखक नहीं लिखेंगे, लेखक कहानी का अगर लिख रहे हैं आप अर्थ तो उसमें लेखक लिखा जाता है, और अगर आप एक किसी दोहा है या कोई कविता है तो उसमें आप कवि लिखेंगे या रचयिता लिखेंगे, ठीक है ना। तो चलिए ये हो गया आपका संदर्भ। संदर्भ तो आप लोग लिख लिख लेते होंगे, हमें पता है। तो हम लोग दोहे का अर्थ देखेंगे, चलिए देख लेते हैं। देखिए, सतगुरु हमसु रीझ कर, सतगुरु हमसु रीझ कर एक कहा प्रसंग, बरस्या बादल प्रेम का भीज गया सब अंग। तो इसमें क्या है, सतगुरु, सतगुरु मतलब सच्चे गुरु, सच्चे गुरु हमसे प्रसन्न होकर, हमसु रीझ कर मतलब प्रसन्न होकर के, सतगुरु हमसु रीझ कर मतलब हमारे सच्चे गुरु हमसे प्रसन्न होकर, क्यों प्रसन्न होकर? हमारी सेवा भावना से प्रसन्न होकर के। हमारे सतगुरु या हमारे सच्चे गुरु हमारी सेवा भावना से, हमारी हमारी सेवा भाव से प्रसन्न होकर के एक कहा प्रसंग, हमारे सच्चे गुरु ने हमारी सेवा भावना से प्रसन्न होकर के, के हमसु रीझ कर मतलब हमसे प्रसन्न होकर के, क्यों प्रसन्न होकर के? हमारी सेवा भावना से, सेवा भाव से प्रसन्न होकर के एक कहा प्रसंग, एक प्रसंग कहा, एक मतलब ज्ञान की बात बताई हमको। क्या बताई? एक ज्ञान की बात बताया। वर्षा बादल प्रेम का भीज गया सब अंग। जब उन्होंने एक ज्ञान की बात हमें बताई तो क्या कैसा लगा हमें? वर्षा बादल प्रेम का ऐसा लगा कि वर्षा बादल मतलब प्रेम की बारिश हो रही हो। कैसा लगा? प्रेम की बारिश हो रही है और भीज गया अंग, आ, सब अंग, और हमारा पूरा अंग इससे भीज गया। ठीक है ना। देखिए वर्षा बादल प्रेम का, इसमें आपका है अलंकार रूपक अलंकार है, ठीक है ना, रूपक अलंकार है। और छंद आपका है, छंद क्या है? दोहा छंद है, ये तो पता है, पता है आपको, छंद दोहा है। और रस की बात अगर करें, रस शांत रस है। कौन सा रस है इसमें? शांत रस है, ठीक है। और रस छंद, छंद हो गया, रस हो गया, अलंकार रूपक हो गया। और भाषा की अगर बात करें, भाषा है कबीर की भाषा, इसमें भाषा प्रयोग किए हैं सधुक्कड़ी भाषा, सधुक्कड़ी भाषा है इसमें, ठीक है ना। इस दोहे में अलंकार रूपक यहाँ पर है, वर्षा बादल प्रेम का, इसमें रूपक अलंकार है। और रस है इसमें शांत रस है, छंद दोहा छंद है, पता है आपको। और भाषा इसकी है सधुक्कड़ी भाषा है, ठीक ना। यही था इसमें। अगला दो, दोहा देखते हैं हम लोग। तो देखिए कबीर दास का दूसरा दोहा देखते हैं, क्लास नाइन्थ में जो दूसरा दोहा है उसकी व्याख्या देख लेते हैं। राम नाम के पट तरे देबे को कछु नाही, क्या ले गुरु संतोषिए हौस रही मन माही। इसमें कबीरदास जी क्या कह रहे हैं? राम नाम के पट तरे, राम नाम के बराबर, पट तरे माने बराबर, देव देवे को कछु नाय। राम नाम हमें, हमारे गुरु ने हमें क्या दिया है? राम नाम, राम का नाम दिया है, ठीक है ना। हमारे जो गुरु हैं हमको राम का नाम हमें दिए हैं। राम नाम के पटतरे मतलब हमें राम का नाम दिए हैं और उसके बराबरी में पटतरे मतलब उसके बराबरी में देव देवे को कछु ना है, उसके बराबरी में उनको देने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है, ठीक है ना। हमें क्या दिए हैं गुरु? राम का नाम दिए हैं और उसके बदले में, उसके बदले में गुरु को हम क्या दें? देने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है, उसके बराबर कुछ है ही नहीं है इस संसार में, ठीक है ना। क्या ले गुरु संतोषिए हंस रही मन माहे। हम गुरु के पास क्या लेकर जाएं और उन्हें संतुष्ट करें, इसके बदले हम उन, उनको क्या दे करके संतुष्ट करें। हंस रही मन माहे, ये हमारे मन में हमारी ये इच्छा रह जाती है, मतलब कुछ हम दे नहीं पाते हैं इसके बदले, ये हमारे मन में इच्छा बनी रह जाती है, ठीक है ना। हाँ, तो इसमें देख लीजिए, इसमें है छंद तो दोहा है तो पता है सबको, छंद दोहा है और भाषा है, इसकी भाषा है सधुक्कड़ी भाषा, सधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग किए हैं कबीरदास जी। छंद दोहा भाषा सधुक्कड़ी है, ठीक है। रस कौन सा है हो जाएगा? रस शांत रस है, रस शांत रस है ना। और क्या है? यही है। तो अगला दोहा आप देखेंगे। तो चलिए इस दोहे का अर्थ देख लेते हैं। ये कबीरदास जी का तीसरा दोहा है इस क्लास नाइन्थ के सिलेबस में, तो इसको देख लेते हैं हम लोग। ज्ञान प्रकाशा गुरु मिलिया सो जिन बिसर जाए। ज्ञान प्रकाशा गुरु मिला सो जिन बिसर जाए। ईश्वर की कृपा से, भगवान की कृपा से हमें ऐसे गुरु मिले, हमें अच्छे गुरु मिले और गुरु ने हमें क्या दिया? ज्ञान का प्रकाश हमारे भीतर जलाया, ठीक है ना।
ईश्वर की कृपा से हमें गुरु मिले और गुरु ने क्या किया? हमारे अंदर प्रकाश, ज्ञान का प्रकाश जला दिया। सो जिन बिसर जाए। और ये जो गुरु हैं इनको भूल मत जाइए। सो जिन बिसर जाए, इनको बिसर जाए मतलब बिसर, बिसरा मत दीजिए, भूल मत जाओ इनको। किसको? गुरु को। क्योंकि गुरु ने ही हमारे अंदर ज्ञान का प्रकाश प्रकाशित किया, जलाया है। जब गोविंद कृपा करी तब गुरु मिलिया आए। क्योंकि ईश्वर, गुरु हमें कब मिले हैं? जब भगवान कृपा किए, जब गोविंद कृपा करी, जब भगवान ने कृपा किए तभी हमको गुरु मिले, तब गुरु मिले आए, तब हमको कौन मिले? गुरु मिले। ठीक है ना। तो इसमें देख लीजिए, रस शांत रस है वही, अलंकार, अलंकार कौन सा हो जाएगा? यहाँ देखिए अनुप्रास हो जाएगा अलंकार। अलंकार अनुप्रास, भाषा वही है, सदुक्कड़ी ही भाषा रहेगी, सदुक्कड़ी भाषा रहेगी और छंद दोहा ही रहेगा। ठीक है, छंद दोहा ही है, ठीक है ना। ये मुख्य बातें हैं इस दोहे में। माया दीपक नर पतंग, भ्रम भ्रम इवे पड़ंत, कहें कबीर गुरु ज्ञान थे एक आध उबरंत। इसमें कबीरदास जी क्या कह रहे हैं? माया दीपक नर पतंग, माया जो सांसारिक माया है, जो संसार की, संसार में माया है, सांसारिक माया को दीपक बताए हैं। क्या बताए हैं? दीपक। नर पतंग, और नर मनुष्य जो हैं, मनुष्य को पतंग पतंगा कहें। पतंगा एक होता है जो दीपक जलता है तो पतंगे सारे जो आ जाते हैं उस पर, उस वो पतंगा होता है, ठीक है ना। माया क्या है? दीपक है, कबीरदास जी कह रहे हैं। और नर जो मनुष्य हैं पतंगे हैं, पत, पतंगे, वो पतंग उड़ाने वाला पतंग नहीं है। ये पतंग एक होता है जब बत्ती जलती है कहीं पर, प्रकाश जब जलता है तो उस पर आकर बैठते हैं, तो इसको ये पतंगा इसको कहा गया है। पतंगा ये उड़, उड़ाने वाली पतंग नहीं है, ठीक है ना। माया दीपक और नर पतंग है। माया क्या है? दीपक है और नर पतंग है। भ्रम भ्रम युवे पड़ंत, जिस प्रकार से दीपक जब जलता है, दीपक जलता है तो पतंगे उस पर आकर के बैठते हैं और अपने आप को अपना उसी पर प्राण गंवा देते हैं। ठीक है ना? भ्रम भ्रम युवे पड़न, भ्रम में आकर के उसी पर बैठते हैं। इसी प्रकार से मनुष्य भी है, इस सांसारिक मोह माया में फंस करके इसी में मतलब फंसा रहता है, भ्रम में पड़ा रहता है। कहें कबीर गुरु ज्ञान थे एक आध उबरंत। कबीर दास जी कह रहे हैं कि गुरु के ज्ञान से, गुरु के ज्ञान से इस संसार में एक आध मतलब कुछ ही ऐसे व्यक्ति होते हैं जो इससे छुटकारा पाते हैं, मतलब इस मोह माया से निकल जाते हैं। ठीक है ना? तो यहाँ पर देखिए, माया दीपक नर पतंग में आपका हो गया अलंकार। अलंकार कौन सा हो जाएगा? अलंकार में आपका इसमें अलंकार हो जाएगा रूपक अलंकार है। ठीक है, और रस, रस शांत रस ही है, सभी में शांत रस है। और भाषा सधुक्कड़ी भाषा है, सधुक्कड़ी भाषा है ना, सधुक्कड़ी भाषा है। और क्या है? रस शांत भाषा सधुक्कड़ी है, दोहा है, छंद में दोहा है, छंद में दोहा है। ठीक है ना, यही है, इसमें यही मुख्य बातें हैं इस दोहे में। इसके आगे चलते हैं, आगे वाला दोहा देखते हैं क्या है इसमें। जब मैं था तब गुरु नहीं, जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु हैं हम नाही। प्रेम गली अति सांकरी, तामे दोनों समाही। इसका अर्थ क्या हो जाएगा देखिए, जब मैं था, मैं का मतलब अहंकार, अहंकार। जब मैं था, जब हमारे अंदर अहंकार था, तब गुरु नहीं, तब हमें सच्चे गुरु नहीं मिले थे, अच्छे गुरु नहीं मिले थे। तब जब हमें गुरु नहीं मिले थे, उसके पहले हमें, हमारे अंदर अहंकार भरा था। ठीक है ना, उसके पहले अहंकार था। मैं का मतलब अहंकार। जब मैं था तब गुरु नहीं, जब हमारे अंदर अहंकार था तब गुरु हमें मिल, नहीं मिले थे। अब गुरु है हम ना है, अब हमें अच्छे गुरु, सच्चे गुरु मिल गए हैं और अब हमारे अंदर अहंकार नहीं रह गया है।
ठीक है ना। प्रेम गली अति सांकरी, प्रेम गली अति सांकरी, इस प्रेम मतलब साधना की गली, साध, प्रेम की साधना की गली इतनी सकेत है, इतनी सकरी है, तामे दो न समा, इसमें दो नहीं समा सकते, या तो प्रेम ही समा सकता है या साधनात्मक प्रेम ही समा सकता है, प्रेम साधना कह सकते हैं, प्रेम साधना, या तो प्रेम साधना ही इसमें समा सकता है या तो अहंकार ही, दोनों में से एक ही इस गली में से जा सकते हैं, क्योंकि ये गली बहुत सकरी है, दोनों नहीं जा पाएंगे, एक ही रहेंगे, या तो अहंकार ही रहेगा या तो प्रेम ही रहेगा, ठीक है ना। ये हुआ इसका। और इसमें देख लीजिए महत्वपूर्ण क्या चीजें हैं। जब मैं था तब गुरु नहीं, इसमें देखिए इस दोहे में मुख्य बातें हैं। आपका अलंकार देख लीजिए है क्या अलंकार हो जाएगा आपका, रूपक अलंकार है, ठीक है ना, रूपक अलंकार है, दिखाई दे रहा है, ठीक है। और रस है आपका शांत रस ही रहेगा, शांत रस। छंद है दोहा, छंद दोहा है। और क्या है इसमें, भाषा है सधुक्कड़ी भाषा है। भाषा कौन सी है, सधुक्कड़ी भाषा, सधुक्कड़ी भाषा, ठीक है ना, सधुक्कड़ी भाषा है। भगत भजन हरि नाव है, दूजा दुख अपार, मनसा वाचा कर्मणा कबीर सुमिरन सार। देखिए भगत भजन हरि नाव है, जो भगवान की भक्ति और भजन है, हरि की भक्ति भजन ही क्या है, नाव है। कौन सा नाव है, जो हमें पार करा सकता है, ठीक है ना। भगत भजन हरि नाव है। भगवान की भक्ति क्या है, भगवान की भक्ति क्या है, नाव है। कैसी नाव है, जो हमें पार उतार सकता है, ठीक है, इस संसार से पार उतार सकता है, ऐसी नाव है। दूजा दुख अपार, और सभी तो अपार दुख हैं, ठीक है ना। भक्ति भजन ही हरि, हरि की भक्ति और भजन ही नाव है, पार कर सकता है हमको। दूजा दुख अपार, और सभी चीजें जो दूसरी चीजें हैं सभी क्या हैं, अपार दुख हैं। मनसा वाचा कर्मणा कबीर सुमिरन सार, मन वचन और कर्म से ये मतलब इनको, इनका सुमिरन कीजिए।
कबीरदास जी कह, कह रहे हैं, और यही क्या है, जीवन का सार है, सार तत्व है जीवन का, ठीक। और इसमें देख लीजिए, भगत भजन हरि नाव है, इसमें हो जाएगा अलंकार आपका रूपक अलंकार, रूपक अलंकार हो जाएगा, ठीक है ना। और, और सभी वही रहेगा, दोहा छंद है इसमें, छंद दोहा रहेगा, छंद दोहा रहेगा, रस शांत रहेगा, शांत रस है, और भाषा सधुक्कड़ी ही भी है, ठीक है ना, भाषा सधुक्कड़ी है आपकी, ठीक, ये हो गया। और अगला दोहा देखते हैं, देखिए इसमें देखिए, कबीर चित्त चमंकियां चहु दिशि लागी आग, चहु दिशि लागी लाई यहाँ पर रहेगा। कबीर चित्त चमंकियां चहु दिशि लागी लाए, हरि हरि सुमिरन हाथों घड़ा बेगे लेह बुझाए। कबीर चित्त चमंकियां, चारों तरफ, कबीरदास जी कह रहे हैं कि चारों तरफ विषय वासनाओं की आग लगी हुई है, चौदिश लागी लाए मतलब चारों तरफ विषय वासनाओं की आग लगी हुई है, चौदिश मतलब चारों दिशाओं में, चा, चारों तरफ, ठीक है ना। हरि सुमिरन हाथों घड़ा, चारों तरफ विषय वासनाओं की आग लगी हुई है, और इस आग से कैसे बचा जाए, इस इससे बचने का उपाय है, क्या उपाय है? आपके हाथ में एक घड़ा है, कैसा घड़ा है? हरि सुमिरन, हरि का सुमिरन करने वाला घड़ा है। अगर सुमिरन भगवान का करें, यही घड़ा है। कैसा घड़ा है ये? बेगे ले बुझाए, मतलब इस आग, जो आग लगी हुई है, आग जल रही हुई है, जल रही है चारों तरफ, इसको बुझाया जा सकता है। किससे बुझाया जा सकता है? हरि सुमिरन नामक जो ये हाथ में घड़ा है आपके, हरि का सुमिरन करने वाला, इसी से बुझाया जा सकता है, ठीक। और इसमें देखिए हरि सुमिरन हाथों घड़ा, इसमें आपका हो जाएगा अलंकार रूपक, रूपक अलंकार हो जाएगा, ठीक, अलंकार हो जाएगा रूपक आपका ना। और सभी वही रहेगा, छंद दोहा रहे, दोहा ही रहेगा, छंद दोहा ही रहेगा, और रस शांत ही रहेगा, रस शांत रस रहेगा, भाषा सधुक्कड़ी भाषा ही रहेगी, सधुक्कड़ी।
ठीक है ना। और क्या रहेगा, रस, छंद, हाँ अलंकार हो गया, रूपक, छंद, दोहा, रस, शांत रस, भाषा, सधुक्कड़ी भाषा, बस यही था <clears throat> आज के वीडियो में, बस इतना ही। इसके आगे हम लोग किसी दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ लिखने में थोड़ा टाइम लग रहा है। इसको हम पीडीएफ से पढ़ाएंगे तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा, नहीं तो फिर किसी दिन बोर्ड बोर्ड पर ही पढ़ा देंगे, ठीक है ना। बोर्ड पर लिखने में थोड़ा समय ज़्यादा लगता है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए। हम मिलते हैं आप सभी से फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।